नमस्ते, मैं Samar, be the creator bonsai gardening channel में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। इस एपिसोड में मैं शेयर करने जा रहा हूं मेरा नीम TRAINEE बोन्साई। ये लगभग मैं पाँच छः साल से ग्रो कर रहा हूं। सीड से लेके इसे ग्रो किया हूं मैं, और आप देख सकते हैं इस छोटा सा ग्रोइंग बैग में ये इसको ग्रो किया गया था और इसे इस बेड में लगाया गया है ताकि ये बड़ा हो सके, और ये काफ़ी बड़ा हो चुके हैं इतने सालों में। बीच में एक बार इसे यहाँ से मैं ट्रंक चॉप किया था। अभी जो सिचुएशन आप देख रहे हैं, इसे फिर से ट्रंक चॉप की ज़रूरत है, तो पहले ट्रंक चॉप कर लेते हैं। इतने मोटे हो गए हैं ये, इसे चॉप करने के लिए मैं आड़ी का इस्तेमाल करूंगा। काफ़ी लंबा हो चुके थे ये, इसे अभी चॉप करना ही था। अभी यहाँ जो आप देख रहे हैं आड़ी से कटा गया है, हॉरिजॉन्टल काट है, इसे अभी डायगोनल कट करना पड़ेगा। एक सूट यहाँ निकले हैं और एक यहाँ निकले हैं। यहाँ जो ट्रंक चॉप किया था, यहाँ इसे आपके स्क्रीन में दाहिने तरफ मुझे सूट मिला था, तो ये ऐसे टर्न हुआ है। यहाँ फिर से ये दाहिने तरफ ही इसका टर्न होगा और ये मैं नहीं चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि बाएं तरफ सूट निकले ताकि मुझे ऑपोजिट साइड में एक टर्न मिले। इसलिए अभी मुझे क्या करना है कि जो डायगोनल कट मैं करूँगा वो इसी हिसाब से करना है। कटिंग के बाद जो सूट मुझे मिले वो बाएं तरफ मिले। जिस तरफ से मैं डायगोनल कट करूंगा उसके ठीक ऑपोजिट में सूट मिलने का चांसेस रहता है। उस हिसाब से मैं डायगोनल कट कर रहा हूं। देखिए डायगोनल कट मैं कर रहा हूं इस तरफ, और मुझे इस तरफ से सूट मिलने का चांसेस है।
जिस तरफ मैं सूट चाहता हूँ उस तरफ से हमको ये कट लगाना है।
ये कटिंग को थोड़ा और अच्छा तरह से करना है और शार्प करना है। यहाँ एक्चुअली नॉब कटर का इस्तेमाल करने से ये काम अच्छा होता है, लेकिन मेरे पास नॉब कटर नहीं है तो इसी से ब्रांच कटर से ही मुझे काम चलाना होगा। देखिए पंद्रह दिनों के बाद इसका प्रोग्रेस देखिए, कितने सारे सूट्स निकले हैं। लेकिन मेरा जो एक्सपेक्टेशन था उस हिसाब से देखिए ऐसे एक ब्रांच यहाँ मुझे चाहिए था, लेकिन वो नहीं निकला।
अभी ये जो पोर्शन है जहाँ से कोई ब्रांच, कोई नए सूट नहीं निकला है, ये अगर ऐसे रह जाएगा तो ये धीरे धीरे ये ड्राई वुड बन जाएगा और यहाँ जो कटिंग मार्क है ये इसका हीलिंग में इसको प्रॉब्लम होगा। यहाँ एक नॉब बन के रह जाएगा जो रिवर्स टेपर हो जाएगा, जो बोन्साई के लिए अच्छा नहीं है। इसे अवॉइड करने के लिए अभी जो सूट्स मिले हैं उस हिसाब से मुझे ये कट करना है। अभी इसे हमें ऐसे डायगोनल कटिंग करना होगा, इस दिशा में हमको कट करना होगा, ऐसे डायगोनल कट करना होगा, जिससे ये जो कटिंग मार्क बनेगा ये धीरे धीरे भर जाएगा। जैसे ये एग्जाम्पल आपके लिए, यहाँ इसे चॉप किया गया था, ये हॉरिजॉन्टल कट किया गया था। यहाँ भी चॉप के बाद यहाँ ठीक इस जगह से नए सूट निकले थे, जैसे मेरे नीम के पेड़ में अभी निकले हैं। तो यहाँ समय पर डायगोनल कट नहीं किया गया, इसके रिजल्ट देखिए। ये जो आप रिवर्स टेपर अब देख रहे हैं, पेड़ यहाँ से जाकर यहाँ बहुत ज़्यादा मोटा हो गए हैं। इसे देखकर आपको समझ में आ रहा है कि ये डायगोनल कट नहीं किए जाने से ये कितने देखने में ख़राब लग रहा है। इस तरफ से अगर देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। देखिए ये यहाँ कितना ज़्यादा मोटा हो गए हैं। देखिए ऊपर यहाँ कोई सूट नहीं था तो ये ड्राई वुड बन गया है। इसीलिए आप जब भी कभी प्रून करते हैं, ट्रंक चॉप करते हैं खासकर, तो जहाँ आपको सूट मिल रहे हैं ठीक उस जगह से ऐसे डायगोनल कट आपको करना होगा। एक्चुअली ऐसे डायगोनल कट नहीं करने से ये जो ड्राई वुड बनता है, इस ड्राई वुड को बाईपास करके पेड़ को आगे बढ़ना होता है, इसलिए ये ऐसे अचानक से ऐसे मोटा हो जाते हैं। अगर पहले ही इसे डायगोनल कट करके हम हटा देते तो इसे सीधा ग्रो करने की मौका मिलता, ऐसे टेपर नहीं बनता। देखिए मैं इसे कट कर लिया, थोड़ा सा और फिनिश कट करना होगा, इसे शार्प काट करना होगा ताकि ये जो आ, कट मार्क है ये बहुत आसानी से भर जाए। नीम के जो शूट्स निकलते हैं ये ऐसे लंबे होते हैं जैसे आप देख रहे हैं, इसलिए नीम का अगर आप बोन्साई बनाना चाहेंगे तो नीम का कोई छोटा बोन्साई आप नहीं बना पाएंगे। नीम बोन्साई का हाइट तीन फीट कम से कम होना चाहिए। अगर पाँच फीट का हाइट करेंगे तो बहुत ही अच्छा होता है नीम का बोन्साई।
अभी जो मैं कट लगाया ये धीरे धीरे भर जाएगा और ऐसे दिखेगा।
ये भर जाएगा और भरने के बाद ये ऐसे यहाँ किया गया था, पहली बार इसी का यहाँ ट्रंक चॉप किया गया था, तो ऐसे
पहली बार जो ट्रंक चॉप किया गया था ये इसी का आ, मार्क है। ये देखिए कैसे भर गए हैं। ये भी भरने के बाद ऐसे दिखेगा। और ये जो नए नए सूट्स मिले हैं ये इसे हम ग्रो होने देंगे और ग्रो होने के बाद ये जब मैच्योर हो जाएंगे तब हम यहाँ ब्रांच सिलेक्शन करेंगे। अभी इन्हें मैं हाथ नहीं लगाऊंगा। यहाँ जो ब्रांच आप देख रहे हैं ये एक्चुअली अभी तक इसका फर्स्ट ब्रांच है। कुछ नए सूट्स यहाँ निकले हैं। यहाँ अगर ये सूट्स डेवलप कर जाए तो नीचे मुझे एक ब्रांच मिल जाएगा जो फर्स्ट ब्रांच होगा। अभी के लिए यही फर्स्ट ब्रांच है। देखिए इस ब्रांच को हम यहाँ से देखिए ऐसे डायगोनली कट करेंगे और यहाँ जो ये सूट है ये अभी ग्रोथ इस पर आएंगे, ये ये डेवलप होता रहेगा। और इस ब्रांच पर यहाँ एक सूट है और यहाँ एक सूट मिल रहे हैं,
तो इस जगह पे नए सूट मिल रहे हैं और यहाँ है जो ऊपर की तरफ जा रहे हैं,
यहाँ एक जो सूट मिल रहे हैं और ये जो सूट है ये सीधा ऊपर की तरफ जा रहे हैं, तो हम यहाँ से कट लगाएंगे।
इस जगह से कट करेंगे और
और फाइनली कटिंग कुछ
कटिंग कुछ ऐसे होना चाहिए,
ऐसा होना चाहिए।
ऐसे होना चाहिए।
और ये जो तीसरा ब्रांच है यहाँ इसे देखिए, ये इस, इस ब्रांच के हम यहाँ से
इस ब्रांच को ये जो कट करेंगे,
यहाँ से कट लगाएंगे।
यहाँ से कट करेंगे।
और फिनिश कट के लिए देखिए ठीक जहाँ हमें सूट मिले हैं ठीक उसी के आगे इस प्रकार से
सूट ऊपर से यहाँ से इसे
कट लगाएंगे।
कट करेंगे।
अभी प्रूनिंग के बाद पेड़ का लुक कुछ ऐसा बना।
इस पेड़ का कुछ लुक ऐसे बना।
इसे फिर से ग्रो होने देंगे। इस एपिसोड में इतना ही, मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार।